Hello guys, welcome to my channel hnClasses. आज की इस फिफ्थ लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे measurement of length by direct method and by indirect method. Okay, तो पहले हम लोग पढ़ लेते हैं direct मेथड होता क्या है। सपोज आपको इस मार्कर का लेंथ को मेजर करने दिया, तो आप एक स्केल लेके आराम से मेजर कर सकते हो। मान लो आपका हाइट को ही मेजर करने दिया, with the help of a scale आप फिर से मेजर कर सकते हो अपना हाइट, ठीक है। लेकिन ये जो स्केल से मेजर किया, यहाँ पे कुछ लिमिट होता है, कितना छोटा लेंथ तक ये स्केल एक्यूरेट वैल्यू दे पाएगा आपको, ठीक है। उसको देख लेते हैं हम लोग। सपोज लेंथ है वन मीटर, तो वन मीटर लेंथ को आराम से स्केल मेजर कर पाएगा। वन सेंटीमीटर लेंथ हुआ तो वन सेंटीमीटर मतलब कितना मीटर, माइनस टू मीटर, इसको भी आराम से स्केल मेजर कर पाएगा। अगर वन मिलीमीटर लेंथ हुआ तो इसको भी, इसको हम लिख सकते हैं ten to the power minus three metre, इसको भी स्केल आराम से मेजर कर पाएंगे। अगर इससे छोटा लेंथ हुआ जैसे कि ten to the power minus four metre, इसको स्केल नहीं मेजर कर पाएगा एक्यूरेटली, फाइन। तो हम लोग इसको मेजर करने के लिए यूज करेंगे वर्नियर कैलिपर्स का, ठीक है। फिर इससे भी छोटा लेंथ हुआ जैसे कि ten to the power minus five metre, इसको मेजर करने के लिए हम लोग यूज करेंगे स्क्रू गॉज, यानी जिसको हम बोलते हैं स्फेरोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग समझ गए कि ये जो लेंथ मेजर किया डायरेक्टली एक एपरेटस यूज करके किया, तो ये था direct method for measuring the length. लेकिन कहीं-कहीं ऐसा होता है कि डिस्टेंस अगर बहुत ज़्यादा लंबा हुआ, जैसे कि अर्थ से मून तक की डिस्टेंस, अर्थ से एक स्टार, अर्थ से सन की डिस्टेंस, तो ये सब मेजर करने के लिए हम लोग वहाँ जाके स्केल लेके मीटर फीता लेके वहाँ पे मेजर नहीं कर पाएंगे। तब आता है हम लोगों का यूज में indirect मेथड का। जैसे कि मैंने बोला अभी अर्थ से जो सन तक की दूरियां है, इतना लंबा दूरी है ना, तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं एक indirect मेथड जिसका नाम है parallax method. इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे क्योंकि नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं triangular method क्या है, जो एक indirect मेथड है, ठीक है। इससे पहले मैं ये मिटा दूँ, आप लोग एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फाइन। अभी triangular method को समझने के लिए मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। सपोज एक टावर है, उस टावर में आप चढ़ गए, मे भी कोई रीजन है आपने चढ़ गया, टेंशन है, स्ट्रेस है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जो टावर पे चढ़ गया, नीचे से किसी ने पूछा कि इस टावर का हाइट कितना है, आप क्या करोगे, वहाँ उतर के मारोगे नीचे उसको? नहीं ना, आप अच्छे बच्चे हो, आप क्या करोगे, उसको आराम से उस टावर का हाइट मेजर करके दोगे, ठीक है। लेकिन क्या आप स्केल लेके इसका हाइट मेजर करोगे? नहीं, क्योंकि आप स्मार्ट भी हो ना, आप क्लास टेन में ट्रिगोनोमेट्री पढ़े हो। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्री यूज करके इस टावर का हाइट निकालेंगे, ओके। वो जो टेक्निक है, वो जो मेथड है, उसको हम बोलते हैं triangular method, फाइन। तो इसको अभी देख लेते हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो केस में इसको डिवाइड करेंगे। जैसे कि एक ये टावर है, ओके, टावर क्या है, टावर का नीचे तक हम लोग जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर एक पहाड़ है, पहाड़ का हाइट को मेजर करना है तो क्या आप यहाँ तक जा पाओगे? पहाड़ खोद के नहीं जा पाओगे ना। तो इसीलिए हम इसको दो केस में डिवाइड करके पढ़ेंगे, जो कि आसान है, बहुत ही आसान है, क्योंकि आप थोड़ा बहुत तो ट्रिगोनोमेट्री जानते हो ना, टेन थीटा कॉट थीटा ये सब जानते हो, तो हम लोग इसी चीज़ को अभी पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसके लिए इसको मिटाना पड़ेगा। तो ये जो टावर का हाइट मेजर करना है इसको हम बोलते हैं एक्सेसिबल केस, ठीक है। फिर से यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये जो पहाड़ का हाइट मेजर करना है इसको बोलते हैं हम लोग इनएक्सेसिबल केस। ये पहाड़ तो ऐसा होता है ना, तो इसको बोलेंगे इनएक्सेसिबल केस, ओके। तो इसको बोलते हैं हम लोग एक्सेसिबल केस, क्योंकि यहाँ पे हम लोग टावर का नीचे तक जा सकते हैं लेंथ मेजर करने के लिए। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक पॉइंट लेंगे, इस पॉइंट से, इस पॉइंट का नाम दे देता हूँ ए पॉइंट सपोज, इस पॉइंट से यहाँ तक के डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे। तो क्या हम जानते हैं डिस्टेंस को मेजर करने के बाद जान जाएंगे ना, तो हम लोग इसको मान लेते हैं एक्स डिस्टेंस, फाइन। तो यहाँ पे एक हाइपोटेनस खींच देंगे ऐसे, ठीक है। तो एक यहाँ जो एंगल फॉर्म हो जाएगा इसका नाम दे दिया सपोज थीटा। तो आप जानते हो ना टेन थीटा क्या होता है, tan theta is equal to perpendicular by base. तो परपेंडिकुलर कितना है, सपोज इस पॉइंट का नाम दे दिया बी, इसका नाम दे दिया सी, तो परपेंडिकुलर है बी सी, जो हाइट है टावर का हमें वही चाहिए ना। तो फिर बेस कितना है, बेस को मान लिया एक्स, ओके। तो हाइट को मान लिया सपोज एच, तो बी सी कितना हो जाएगा एच बाई एक्स, फाइन। तो यहाँ से हम लोग अगर मेजर करें, ये जो थीटा है, थीटा सपोज मिल गया 45 डिग्री 30 डिग्री जो कुछ मिला, तो हम लोग थीटा की जगह पे ये वैल्यू पुट कर देंगे और टेन थीटा का वैल्यू आ जाएंगे ना। तो हम लोग यहाँ से लिख पाएंगे h is equal to x into tan theta, fine. तो हम जानते हैं x कितना है, हम आराम से मेजर कर पाएंगे। फिर से हम थीटा को भी जान सकते हैं by measuring it with some device, ठीक है। तो हम लोगों को मिल जाएगा टेन थीटा का वैल्यू और x मिल जाएगा, तो हमें फाइंड हो जाएगा h कितना है, ठीक है। तो h को फाइंड करने का ये आसान सा तरीका जहां पे हम लोग यूज किया ट्रिगोनोमेट्रिक मेथड। तो अभी हम लोग देख लेते हैं इस इनएक्सेसिबल केस को, जो था पहाड़ की हाइट मेजर करना, ठीक है। ये सपोज एक पहाड़ है, इसका हाइट हमें चाहिए, तो इस हाइट को हमने मान लिया h, okay. इस पॉइंट का नाम दे दिया सपोज a, इसका नाम दे दिया b। इसके लिए हमें क्या करना होगा, हम लोग यहाँ पे एक ट्रायंगल फॉर्म करेंगे। ये ट्रायंगल का एंगल जो है इसको बोल दिया थीटा वन। ये लाइन तेरह मेरा हो गया, आप लोग स्केल लेके अच्छे से ड्रॉ करना, ठीक है।
तो फिर से और एक ट्रायंगल फॉर्म करेंगे जिसका एंगल होंगे थीटा टू। लेट्स से हमने ये थीटा तो मान लिया। तो ये जो डिस्टेंस है इसको मान लिया हमें x, ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है इसको मान लिया स्मॉल डी, लेट्स से अब जो भी है आप मान सकते हो ना। तो अभी पहले हम लोग कॉट थीटा वन को लगा देते हैं, ठीक है, कॉट थीटा वन, लेकिन कौन सा ट्रायंगल में लगाएंगे उसको देखते हैं। तो यहाँ पे नाम देते हैं, ये है पॉइंट ए, ये सपोज बी, ये सपोज सी और ये डी। ओके, तो हम लोग लगाएंगे ए सी बी ट्रायंगल में, ठीक है। तो ट्रायंगल ए सी बी जो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, वहां पे कॉट थीटा वन लगा दिया तो क्या मिल जाएंगे हमें, मिलेंगे परपेंडिकुलर बाय बेस क्या था, टेन थीटा था, तो कॉट थीटा क्या हो जाएंगे, बेस बाय परपेंडिकुलर, ठीक है, तो बेस बाय परपेंडिकुलर, फाइन। तो बेस कितना है x, ओके, जो है सी बी में, यहाँ पे सी बी लिख देता हूँ, सी बी है बेस, परपेंडिकुलर के, परपेंडिकुलर क्या है ए बी, ठीक है। तो सी बी कितना है x, ओके, ए बी कितना है एच, जो पहाड़ का हाइट है हमें वही एच मेजर करना है। तो नेक्स्ट ट्रायंगल जो है triangle A D B, okay, triangle A D B, यहाँ पे हम लोग कॉट थीटा टू लगा देंगे, ठीक है। अभी क्या मिलेंगे, बेस बाय परपेंडिकुलर फिर से, तो बेस कितना होगा D B is the base, okay, D B is the base, perpendicular कितना है ए बी, ओके। तो डी बी कितना हो गया D plus X, okay, D B को लिखेंगे D plus X, A B कितना है एच, फिर से वही हाइट ऑफ द पहाड़, फाइन। तो हम लोग क्या करेंगे अभी इन दोनों को माइनस कर देंगे। सपोज इसको मान लिया इक्वेशन टू और इसको मान लिया इक्वेशन वन, तो हम क्या करेंगे टू माइनस वन करेंगे, फाइन। हमें क्या मिलेंगे cot theta two minus cot theta one, जो होगा, जो होगा हमारा d plus x by h minus x by h. तो यहाँ पे h कॉमन ले सकते हैं, तो हमें मिलेंगे d plus x minus x, जो आंसर आएंगे d by h। तो अभी मैं यहाँ से h का वैल्यू लिख सकता हूँ, h को मैं लेफ्ट लूंगा तो फिर इसको नीचे डिनोमिनेटर पे बिठा दूंगा, ठीक है। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ से h is equal to d divided by cot theta two minus cot theta one. तो आराम से अभी हम लोग हाइट ऑफ द पहाड़ जो है h इसको निकल पाएंगे, क्योंकि हमें d मालूम होंगे, ये d तो हम मेजर कर सकते हैं ना, पहाड़ की इधर से हम लोग मेजर कर सकते हैं d को, लेकिन x को नहीं मेजर कर सकते थे, तो x यहाँ पे इक्वेशन में है ही नहीं, तो अभी कोई दिक्कत की बात है ही नहीं। तो हम लोग थीटा टू और थीटा वन मेजर करके h को निकल सकते हैं, ठीक है। तो ये था तुम्हारा indirect method, जो एक था एक्सेसिबल केस के लिए और एक था इनएक्सेसिबल केस के लिए, फाइन।
तो फिर से हम लोग नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे indirect method ही पढ़ेंगे, वो होगा parallax method, जो हम लोग सन और अर्थ के बीच में कोई अगर दूर पे स्टार है, उस स्टार को अर्थ से कितना डिस्टेंस है उसी को मेजर करने के लिए, या तो मून और अर्थ के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसी को मेजर करने के लिए हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में parallax method. ओके।